अब हमारे पास नेक्स्ट एग्जाम्पल है, डेस्कार्ट मेथड से हमें इसको सॉल्व करना है और इसमें एक्स क्यूब वाली टर्म है। प्रोसेस वही है, h निकालो, h के साथ इसका सिंथेटिक डिवीजन करो। तो h के साथ जब हमने इसका सिंथेटिक डिवीजन किया तो नई इक्वेशन आई y four plus zero y cube minus twenty six by four y square plus four y plus nine by sixteen is equal to zero. Y और एक्स में क्या रिलेशन होता है, y is equal to x minus h. h कितना था, one by two, so y is equal to x minus one by two. लेकिन क्योंकि इसमें बटे में टर्म्स आ रही हैं और जो कि दो की पावर्स में है, इसलिए हमने क्या किया, इसकी कॉरस्पॉन्डिंग टर्म्स को टू की जीरो, वाई क्यूब वाली को टू की वन, वाई स्क्वायर वाली को टू की टू, वाई वाली को टू की क्यूब और कांस्टेंट को टू की पावर फोर से मल्टीप्लाई कर दिया। और जिसमें हमें पता है नई इक्वेशन अगर z में है तो z और y में क्या रिलेशन होता है, z is equal to two into y. y की वैल्यू पुट कर दो, कितनी थी, x minus one by two, ठीक है, तो ये हो जाएगा टू एक्स माइनस वन। यहाँ से x की वैल्यू z की टर्म्स में निकाल लो, ठीक है, और इसको सॉल्व करके लिख दिया, ये हो गया z की फोर, यहाँ से कट कटा के ये बचा ट्वेंटी सिक्स जेड स्क्वायर, यहाँ से मल्टीप्लाई करके आया थर्टी टू जेड और यहाँ से कट के बच गया नाइन। तो ये एक चार डिग्री की इक्वेशन है जिसमें क्यूब वाली टर्म नहीं है। तो हमने गिवन इक्वेशन को एक ऐसी इक्वेशन में कन्वर्ट कर दिया जिसमें क्यूब वाली टर्म नहीं है। अब इसको हम फर्दर कैसे सॉल्व करते थे, इसके हम दो दो डिग्री के दो फैक्टर्स बना लेते थे, ठीक है। तो वो फैक्टर्स हमने क्या ले लिए, तो वो फैक्टर्स हमने क्या ले लिए, z square plus p z plus q and z square minus p z plus q dash. इसका लॉजिक मैं पहले बता चुकी हूँ, यहाँ प्लस पी जेड और यहाँ माइनस पी जेड क्यों लिया, ताकि जब हम इन सारे को आपस में मल्टीप्लाई करें तो उसमें से जेड क्यूब वाली टर्म खत्म हो जाए, ठीक है। इसके बाद इस सारे को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इसके कोफिशिएंट्स को इससे कंपेयर करेंगे तो हमारे पास ये तीन चीजें आ गई। यहाँ से वैल्यू आ जाएगी q plus q dash की, यहाँ से q dash minus q की और यहाँ से q q dash की। फिर हम ये रिजल्ट यूज करते हैं, a plus B का whole square minus a minus b का whole square is equal to four a b, और इसमें हम इसकी, इसकी और इसकी वैल्यूज पुट कर देते हैं, ठीक है। सबकी वैल्यू पुट कर दी, सारे को हमने सॉल्व कर लिया, यहाँ तक आ गए। अब हमें ट्रायल मेथड से p की वैल्यू निकालनी है, तो यहाँ पर p की वैल्यू आएगी फोर। इसका मतलब ना जीरो, ना वन, ना टू, ना थ्री, ये सब इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहे, तो p is equal to four है जो कि इसको सेटिस्फाई कर रहा है। तो ये हमें रफ पेज पर पुट कर करके देखना पड़ेगा, पहले p की वैल्यू वन पुट करने पर जीरो आता है या नहीं, अगर नहीं आता तो फिर दो पे ट्राई करो, दो पे भी जीरो नहीं आता तो तीन पर ट्राई करो, तीन पे भी जीरो नहीं आ रहा तो फिर हमने फोर पे ट्राई किया और p की वैल्यू फोर पुट करने से यहाँ पर आंसर कितना आ गया, जीरो। तो p की वैल्यू आ गई चार। P की वैल्यू यहाँ और यहाँ पुट कर दो तो एक इक्वेशन में आ जाएगा q dash plus q किसके बराबर है और एक में q dash minus q किसके बराबर है। तो इनका सम आया माइनस दस, इनका डिफरेंस आया एट। इनको ऐड और सब्ट्रैक्ट करेंगे तो q और q dash की वैल्यू आ गई। अब हम हमारे पास इन तीनों की वैल्यू आ गई है किसकी, एक इसकी और एक इसकी, इन तीनों की वैल्यूज उठाकर यहाँ पर पुट कर दूं तो हमारी चार डिग्री की इक्वेशन जो है वो टू डिग्री के दो दो फैक्टर्स में कन्वर्ट हो जाएगी। ठीक है, तो जैसे हमने इसकी वैल्यू पुट की तो फोर डिग्री की इक्वेशन के टू टू डिग्रीज के दो फैक्टर बन गए, दो रूट यहाँ से आ जाएंगे, दो रूट यहाँ से आ जाएंगे। जेड के चारों रूट पता लग गए और एक्स और जेड में ये रिलेशन था, जेड की चारों वैल्यूज पुट करते जाओ तो एक्स की हमारे पास चारों वैल्यूज आ जाएंगी। ठीक है।